Unified pension scheme क्या है और मौजूदा pension scheme, new pension scheme जो है, इससे unified pension scheme कितनी अलग है, इसका क्या फायदा होने वाला है, केंद्र कर्मचारियों को इसका कितना बड़ा फायदा आगे मिलने वाला है, ये पूरी खबर आप विस्तार से जानिए। जितने सवाल आपके मन में है उन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि unified pension scheme में नया क्या है। तो आखिरी साल की औसत सैलरी की 50% इंश्योर्ड pension इसमें मिलेगी। कर्मचारियों को उनके रिटायरमेंट से पहले के आखिरी 12 महीने की बेसिक पे के औसत का 50% बतौर pension दिया जाएगा। यानी अगर किसी कर्मचारी को उसकी नौकरी के आखिरी साल में पचास हजार रुपये बेसिक पे मिलती थी तो उसे रिटायरमेंट के बाद हर महीने पच्चीस हजार रुपये pension मिलेगी। ये एक बड़ी सौगात केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आप कह रहे हैं। जिसमें दूसरा एक बड़ा पॉइंट ये भी जान लीजिए कि 25 साल से कम नौकरी पर उसी अनुपात में pension मिलेगी। जी हाँ, औसत बेसिक पे की 50% pension उन्हें मिलेगी जिन्हें नौकरी करते हुए 25 या उससे ज्यादा साल हो गए हैं। 25 साल से कम और 10 साल से अधिक सर्विस होने पर उसी अनुपात में कम pension मिलेगी। तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि 10 साल या ज्यादा नौकरी वालों को मिनिमम दस हजार रुपए की pension इस unified pension scheme के अंदर मिलने वाली है। देखिए, अगर किसी कर्मचारी ने 10 साल से ज्यादा और 25 साल से कम नौकरी की है तो उसकी बेसिक पे भले ही कितनी हो, लेकिन उसे pension में कम से कम दस हजार रुपए जरूर मिलेगी। तो देखा आपने कि unified pension scheme के बहुत ज्यादा फायदे आगे रिटायर्ड कर्मचारियों को मिलने वाले हैं। अब आप ये जानिए कि UPS में कर्मचारियों के लिए जो ये फायदे हैं unified pension scheme, ये new pension scheme से कितने अलग हैं। सरकार pension के लिए कर्मचारियों के वेतन का 14% पैसा अपने पास से देती थी। अब UPS से में सरकार ने अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी जो है वो 14% से बढ़ाकर 18.5% कर दी है। ये एक बड़ा डिफरेंस UPS में देखा जाएगा NPS के तरफ से। NPS के तहत कर्मचारी की मृत्यु के बाद घर वालों को मिलने वाली pension की जो रकम तय नहीं हुआ करती थी वो अब UPS में यानी कि unified pension scheme के तहत इसे फिक्स कर दिया गया है। इसमें pension का 60% कर दिया गया है जो कि घर वालों को मिलने वाली pension मिलने वाली है कर्मचारी के मृत्यु के बाद। तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु ये है दोस्तों कि कम सर्विस वाले कर्मचारियों के लिए मिनिमम pension के तहत दस हजार रुपए भी तय कर दिए गए हैं। तो ये तो अश्योर्ड है कि कम से कम सैलरी वालों को भी दस हजार रुपए की मिनिमम pension तो unified pension scheme के माध्यम से मिलने वाली है। खैर, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, कर्मचारियों के ऊपर निर्भर करता है कि वो नई स्कीम यानी कि unified pension scheme लेते हैं या फिर वो पहले से चली आ रही है new pension scheme NPS, उसको ऑप्ट करते हैं। कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी कैसी लगी आपको।